हमारे जो एक्सपर्ट है नीरव छेड़ा उनसे जुड़े। उससे पहले एक और रिपोर्ट लेकर हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं और आरबीआई की monetary policy पर एक्सपोर्ट एक्सपर्ट्स का एक पोल ET Now Swadesh ने करवाया है। इसकी पूरी डिटेल्स लेकर गौरव जवलकर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गौरव, जो पोल करवाया है एक्सपर्ट्स का, वो क्या कहता है, क्या हाइलाइट्स है और मोमेंटम किस तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा है पोल में?
जी हाँ, तो अगर हम economic policy की बात करें तो कहीं पे MPC meeting जो है वो कहीं पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और इस मीटिंग में क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि कहीं पे जो अगर हम बात करें यूएस के मार्केट की तो वहाँ पे हमने पहले ही देखा कि 50 बिट्स का जो इंटरेस्ट रेट कट है वो उन्होंने ले चुका है और आगे जाके ऐसे स्पेकुलेशन है कि इंडिया भी सेम चीज़ फॉलो करेगी। बट अगर हम एक्सपर्ट्स की माने तो कहीं पे उनका पोल ये कहता है कि सेवेंटी सेवन परसेंट एक्सपर्ट्स का मानना ये है कि कहीं पे जो रेट कट है वो नहीं होने वाला है। इस मीटिंग में भी ये जो रेट्स है वो वैसे ही स्टेबल रहेंगे। अब अगर इसके पीछे के रीजन्स जाने तो वहाँ पे दो रीजंस आते हैं। सबसे पहला रीजन आता है जो इकोनॉमी का ग्रोथ आता है, तो उसको अगर हम बात करें जीडीपी ग्रोथ को लेके तो कहीं पे अगर हम बात करें क्यू वन के नंबर्स की तो वहाँ पे जीडीपी ग्रोथ जो था वो 6.7 परसेंट पे था। हालांकि कहीं पे स्लो डाउन तो देखने को मिला था, बट एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि कहीं पे सीजनैलिटी की वजह से ये जो स्लो डाउन है वो हमें देखने को मिला था और इसकी वजह से कहीं पे ज़्यादा इंपैक्ट नहीं आएगा। दूसरा जो पार्ट आता है वो है इन्फ्लेशन। अगर हम सीपीआई इन्फ्लेशन की बात करें तो आरबीआई का कहना यह है कि कहीं पे इन्फ्लेशन जो है वो फोर परसेंट से नीचे रहना चाहिए सस्टेनेबल लेवल पे। बट अगर हम इंडिया के इन्फ्लेशन की बात करें तो कहीं पे हाई लेवल पे था ये इन्फ्लेशन। पिछले दो महीने में जो इन्फ्लेशन है वो फोर परसेंट से नीचे तो आया है, बट अगर हम बात करें फूड इन्फ्लेशन की तो वहाँ पे फिर भी अभी फाइव परसेंट से ज़्यादा एक अपटिक जो है वो हमें देखने को मिला है। आरबीआई का कहना यह है कि कहीं पे ये जो इन्फ्लेशन है वो सस्टेनेबल लेवल पे फोर परसेंट से नीचे रहना चाहिए और उनका मानना यह भी है कि कहीं पे सितंबर में जो इन्फ्लेशन है वो थोड़ा बढ़ सकता है। और इसी के चलते हुए एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि इस मीटिंग के दौरान कहीं पे इंटरेस्ट रेट का ये जो डिसीजन है वो आरबीआई नहीं लेगी। अगर हम दूसरे कुछ फैक्टर्स की बात करें तो कहीं पे फिलहाल में ही आरबीआई ने तीन एक्सटर्नल मेंबर्स जो है उनको भी अपॉइंट किया था। अगर हम बात करें उनके व्यूज़ का तो इस मीटिंग में उनका व्यू भी काफ़ी ज़्यादा क्रूशल रहेगा, क्योंकि पिछले मीटिंग में हमने देखा था कि जो इंटरनल मेंबर्स है तीन मेंबर्स, उनका जो व्यू था वो कहीं पे इंटरेस्ट रेट ना करे इसी के ऊपर इंक्लाइन था। तो आगे जाके एक्सटर्नल मेंबर्स का क्या व्यू रहेगा वो भी इस मीटिंग में देखना काफ़ी ज़रूरी रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें आरबीआई के स्टांस की तो कहीं पे आरबीआई का जो स्टांस है जियोपॉलिटिकल रिस्क को लेके वो कैसे रहेगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। इसी के चलते हुए आगे जाके जो ग्रोथ है जीडीपी ग्रोथ के जो एस्टिमेट दिए थे, जिस आरबीआई का मानना है कि जो सेवन परसेंट से भी ज़्यादा रहेगा इंडिया को एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए, वहाँ पे आरबीआई का क्या स्टांस रहेगा और वहाँ पे कुछ चेंजेस होंगे कि नहीं वो भी देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। बट ओवरऑल अगर हम बात करें एक बड़े डिसीजन की जिसकी सभी लोग इंतजार करें कि रेट कट्स होंगे कि नहीं, तो इकोनॉमिस्ट का मानना यह है कि इस मीटिंग में जो रेट कट्स है वो होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है।
गौरव, काफ़ी अहम बात यहाँ पे यही निकल के आ रही है कि काफ़ियों का मानना है, इनफैक्ट मेजॉरिटी का मानना है कि यहाँ पे शायद कटौती की शुरुआत नहीं हो सकती है। बहरहाल देखना होगा कि कल किस तरह का ऐलान होता है। आपका धन्यवाद रिपोर्ट की तमाम जानकारियाँ साझा करने के लिए। हम एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक।